Hello students, welcome to my YouTube channel online learning. आज हम तीन बड़ी न्यूज़ देखेंगे। Atal University में कॉलेज कॉलेज की जो मतलब यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम होने वाली है फाइनल ईयर की, उसके लिए कॉलेजेस में किस तरीके से आंसर शीट के लिए भीड़ उमड़ रही है। CSVTU में वोकेशनल ट्रेनिंग की ऑनलाइन क्लासेस शुरू होने वाली है, वो डेट क्या है ये देखते हैं। और DB Girls यानी डिग्री गर्ल्स कॉलेज में अब भी ये सीटें खाली बीएससी वगैरह के लिए, तो देखते हैं कितनी सीट्स खाली है। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं होने से छात्रों में कोरोना का खतरा, कॉलेजों में आंसर शीट के लिए जुट रही है प्राइवेट छात्रों की भीड़। ये सारी चीज़ें तो फाइनल ईयर एग्ज़ाम को लेके हो रही है, ये हम सब जानते हैं, जो अभी हॉट टॉपिक बना हुआ है। बट इस बात से हम क्या समझते हैं, हम ये समझते हैं कि हमारी अभी जो फर्स्ट ईयर की कॉलेज है वो शुरू तो नहीं होने वाली है, एटलीस्ट नवंबर तक तो नहीं होगी। अगर शुरू शुरू भी होती है, स्टार्ट होती है अगर फाइनल ईयर की क्लासेस तो ऑनलाइन ही होगी। इसीलिए ऑनलाइन के लिए प्रिपेयर रहें, ऑफलाइन क्लासेस पॉसिबल नहीं है अभी छत्तीसगढ़ में, क्योंकि यहाँ पे कोरोना बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है और रायपुर में तो बहुत ज़्यादा बुरा हाल है। ये हमने सीखा, इस ये हमने जाना इस चीज़ से, जो भी यहाँ पे हो रहा है फाइनल ईयर के एग्ज़ाम के लिए, ये हमारे लिए ज़रूरी नहीं है। हमारे लिए ज़रूरी जानना ये है कि हम फर्स्ट ईयर में एडमिशन लेने वाले हैं, तो फर्स्ट ईयर में एडमिशन की जो भी ऑनलाइन क्लासेस ही होनी है, ऑफलाइन क्लास पॉसिबल नहीं है दो तीन महीने तो, या फिर शायद जब तक वैक्सीन नहीं आ जाती कोरोना की तब तक। अब 21 से होगी वोकेशनल ट्रेनिंग की ऑनलाइन क्लासेस, तो ये जानने वाली बात है क्योंकि ऑनलाइन वोकेशनल ट्रेनिंग ये पहली बार किया जा रहा है। तो देखते हैं, छात्रों की स्किल डेवलप कराने तकनीकी विश्वविद्यालय एक बार फिर से वोकेशनल ट्रेनिंग की ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट कर रहा है। ऑनलाइन चलने चलते वाले इस कोर्स के चलने वाले इस कोर्स के लिए छात्र छात्राएं अठारह सितंबर तक आवेदन कर सकते हैं। CSVTU ने चौथे बैच शुरू हुए छात्रों को कोर्स कराने के लिए एक बार फिर मौका दिया। पूरे तेरह कोर्स की वोकेशनल क्लासेस शुरू हो की जाएगी। Centre for skill development and informal education के तहत कराया जा रहा इस कोर्स में डिप्लोमा बी तथा बी टेक के स्टूडेंट भी शामिल हो सकते हैं। गूगल फॉर्म लिंक के माध्यम से आवेदन करना होगा, जबकि ऑनलाइन क्लासेस 21 सितंबर से स्टार्ट होगी। वोकेशनल ट्रेनिंग में लग, लगातार छात्रों की रुचि रुचि बढ़ते जा रही है। विश्वविद्यालयों ने तेरह में से किसी भी कोर्स के लिए छात्र छात्राएं ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। पाठ्यक्रम शुल्क का भुगतान भी ऑनलाइन मोड के माध्यम से करना करना होगा।
CSVTU ने सीटें तथा फीस पहले ही तरह ही निर्धारित की है। इस दिन इस इसके तहत तीस दिन से लेकर फोर्टी फाइव दिन तक ऑनलाइन क्लासेस दी जाएगी। तेरह में से किसी भी कोर्स के लिए छात्र ले सकते हैं प्रवेश। अब CSVT यूनिवर्सिटी अभी तक हो सकता है बहुत से लोगों ने जान लिया हो कि क्या है, अगर नहीं जाना हो तो मैं इन शॉर्ट में बता देती हूँ। ये टेक्निकल एजुकेशन है जहाँ पे इंजीनियरिंग और आपकी पॉलीटेक्निक और फार्मेसी से लेके आर्किटेक्चर से लेके ये सब यूनिवर्सिटी है जो कि जैसे कि PTRSU है, PTRSU के अंदर जो एफिलेटेड कॉलेज है BA, BSc, BCom वगैरह के लिए, वैसी ही सेम PTRSU की तरह ही CSVTU यूनिवर्सिटी है। ये टेक्निकल एजुकेशन के लिए है, BE के लिए, बी बीटेक के लिए, फार्मेसी के लिए, पॉलीटेक्निक के लिए, आर्किटेक्ट के लिए और इसी से रिलेटेड PG कोर्स के लिए। ओके, तो ये यूनिवर्सिटी है जो आप लोगों का ऑनलाइन सॉरी एग्ज़ाम कंडक्ट करवाती है, फाइनल ईयर के ऑनलाइन वोकेशनल ट्रेनिंग करवाती है और नए नए चीज़ें अभी अभी स्टार्ट हुई है यहाँ से, मतलब कुछ साल हुए हैं स्टार्ट हुए, तो ये हमने जाना। अब हम देखते हैं डिग्री गर्ल्स कॉलेज में 901 सीटों पर प्रवेश। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल वन वन नाइन फाइव सीटें थी इस कॉलेज में और एडमिशन 901 पे हुआ, 901 सीटें ही भर पाई हैं। तो हम यहाँ पे देखते हैं कहाँ पे कितनी सीटें भरी हुई हैं। 15 सितंबर तक प्रवेश हुआ। यहाँ पर देख सकते हैं बीएससी प्रथम वर्ष गणित 185 सीटें थी, जिसमें से 142, 142 सीटें भरी हैं। बायो समूह में 320 थी, जिसमें से 304 है। बीएससी प्रथम वर्ष गृह विज्ञान में वन एक सौ चालीस थी, इसमें 42। बीए प्रथम वर्ष में 400 में से 263 सीटें तथा बीकॉम में 150 में 150 सीटों में प्रवेश हुआ है। तो हमने क्या समझा यहाँ से कि बीएससी गणित में अब भी सीटें खाली हैं, बायो में भी खाली है, बीएससी प्रथम वर्ष गृह विज्ञान होम साइंस में भी खाली है, बाकी बीए बीए प्रथम वर्ष ये 400 में से इसमें भी खाली है, लेकिन बीकॉम पूरा भर चुका है। तो डिग्री गर्ल्स कॉलेज भी बहुत अच्छा कॉलेज है रायपुर का। तो यहाँ पे अगर आप में से कोई भी एडमिशन लेना चाहता है तो अभी भी प्रथम वर्ष में ये तो ऑनलाइन की जमा किया जाएगा 21 सितंबर से असाइनमेंट। ये ये न्यूज़ तो फाइनल ईयर एग्ज़ाम को लेके है, बट यहाँ सीटें अभी भी खाली हैं। अब जो सीटें खाली उस पर प्रवेश कैसे होगा, अभी तो इसका कोई न्यूज़ या नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ है। अगर कुछ भी होता है तो मैं अपडेट करूंगी, बट यहाँ अगर सीटें खाली हैं और अगर एडमिशन का मौका मिल रहा है तो यहाँ पे भी ले लेना चाहिए जो इन कोर्स में इंटरेस्ट रखते हैं करने के लिए। तो आई होप आज जो भी मैंने इस वीडियो में जो भी न्यूज़ आप लोगों को बताए वो आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगा। तो मेरे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल online learning को ज़रूर सब्सक्राइब करें आगे की वीडियो के अपडेट्स के लिए। Thank you so much for watching this video.